पाकिस्तान एक ऐसा देश जिसकी भारत के साथ जो तलखिया हैं जिन मुद्दों पर दोनों देशों के बीच में बिलकुल नहीं बनती उसे अब शायद पूरी दुनिया समझती है तब ही तो दूर दूर तक नजर नहीं आता कि पाकिस्तान अपने अंदर बदलाव करेगा बदलाव करने से हमारा मतलब है आतंकवात पर लगाम लगाना और जब तक ये बदलाव पाकिस्तान के अंदर आता नहीं है तब तक पाकिस्तान भारत के साथ किसी तरह के रिष्टे क ये बारे में सोच भी नहीं सकता लेकिन पाकिस्तान का दोहरा चेहरा है पाकिस्तान एक ही गेम को दो तरह से खेलता है अब जैसे पाकिस्तान पर अब तक आतंकवाद को ले करना जाने कितने ही आरोप लग गए हैं अब पाकिस्तान ने अपने ही देश के नागरिक पर पहलाने का आरोप मड़ दिया है लेकिन पाकिस्तान ने कभी अपने गिरेबान में छांक कर नहीं देखा वो भी तब जब पूरी दुनिया उस पर आतंग फैलाने का आरोप लगाती रही है लेकिन मजाल है कि पाकिस्तान के कान पर जूंक तक भी रही जाए लेकिन अब जब अलताफ हुसेन पर आरोप लगा है तो उन्हें भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी से उम्मीद जगी है। उमीद ऐसी कि उन्हें भारत में शरण चाहिए। उन्होंने अपने सहयोगियों के साथ भारत में शरण मांगी है। जियो न्यूस के एक रिपोर्ट के अनुसार 2016 में उन्होंने ब्रिटेन से पाकिस्तान में रह रहे अपने समर्थकों को एक भड़काव भाशन दिया था। जिसके बाद इस साल 10 अक्टूबर को ब्रिटेन की क्राउन प्रोसिक्यूशन सर्विस ने हुसैन पर आतंकवाद से जुड़ा मामला दर्च किया था। जून 2020 में उनके खिलाफ स्टान ट्रायल होना है और जमानत शर्टों के तहट ब्रिटेन की पुलिस के पास उनका पास्पोर्ट जमा कराया गया है। और फिर अदालत ने अनुमती नहीं मिलने तक उन्हें किसी भी यात्रा दस्तावेश के लिए आवेदन करने से भी मना किया है। के खिलाफ भी संघर्ष करने का कोई रास्ता नहीं बचा है। इससे पहले अलताफ हुसेन ने आयोध्या पराय सुप्रीम कोट के रिसीजन का भी खुले तोर पर स्वागत किया था। सोशिल मीडिया पर एक वीडियो जारे कर असर्दुद्दी नोवैसी पर भी निशाना साधा था। कहा था कि जिन लोगों को फैसला स्विकार नहीं है उन्हें भारत छोड़ कर चले जाना चाहिए। मौझूदा हुकूमत पर हिंदू राज काहिँ कर रही तो मौझूदा हुकूमत को हिंदू राज काहिए। क्या नाम है इनका? मौलाना असद उद्दीन? मौलाना असद उद्दीन हो वैसी जाएए आप पाकिस्तान! आपका मुल्क, मुसल्मानों का मुल्क पाकिस्तान है! आपने दो कौमी नजरिये पेदा तुकड़े कर दिये मुल्क के वदन के! ये पहली बार नहीं है जब अलताफ हुसेन ने भारत में शरण लेने का मन बनाया हो! इससे पहले भी वो इस बात को कह चुके हैं कि वो भारत जाना चाहते हैं क्योंकि उनके दादा दादी वही दफन है! उन्होंने कहा था कि उनके हजारों रिष्टेदारों की कबरे भारत म अलताफ भारत आकर उनकी कबरों को देखने की इच्छा विक्त कर चुके हैं। इसी साल सितंबर में अलताफ हुसेन का एक वीडियो वाइरल हुआ था जिसमें वो भारतिय देश भक्तिगीर सारे जहां से अच्छा हिंदोस ता हमारा गाते वे लिखाई दे रहे हैं। इससे पहले वो अलताफ हुसेन ही थे जिन्होंने नवार शरीफ को पाकिस्तान में पोलोनियम नामक जहर दिये जाने का दावा किया था। साथ ही अपनी एक रिसर्च को भी लोगों के साथ ट्विटर पर साज़ा किया था। बतादे साल 1984 से ही अलताफ हुसेन उर्दू भाशी मुहाजरों के अधिकार के लड़ाई लड़ रहे हैं। मुहाजर वो शर्वनार्थी हैं जो आजादी के बाद भारत से पाकिस्तान चले गए थे। साल 2006 में कनेडा के फेडरल कोट ने MQM को आतंकी संगठन करा दिया था। अलताफ हुसेन के किसी भी बयान को पाकिस्तान में दिखाने की अजाज़त नहीं है। लाहुर कोट ने सितंबर 2015 से ही अलताफ की तस्वीर या बयान के प्रसारण पर रोक लगाई हुई है। साल 1992 में पाकिस्तान की ततकालीन प्रधान मंतरी बेनजीर भुटो ने सेना भेट कर कराची में MQM और उसके कारिकरताओं का बुरी तरह दमन किया था। उस समय कराची में हजारों लोगों की मौत हुई थी जिसके बाद ही अलताफ पाकिस्तान छोड़कर ब्रिटेन चले गए थे। साल 2002 में उन्हें ब्रिटेन की नागरिक्ता भी मिल गई थी। अलताफ हुसेन पर पाकिस्तान में फिलाल 3566 मामले दर्च हैं और पाकिस्तान की नाशनल इसेम्बली में इस वक्त भी MQM के 25 संसत हैं। इस सब के बाद अब देखना दिल्चस्थ होगा कि प्रधान मंतरी नरेंडर मोदी अलताफ हुसेन को कैसे परखते हैं और फिर अलताफ हुसेन के अपील पर क्या मन बनाते हैं उन्हें भारत में शरण देते हैं या फिर उन्हें आर्थिक मदद देते हैं या फिर पड़ताल करते हैं कि अलताफ इनमें से कुछ भी डिजर्व करते हैं या नहीं उसके बाद इस पर अपना कोई फैसला लेते हैं गसे इस पर आपकी क्या राहे आप हमें कमेंट कर जरूर बताएं शायद आपके कमेंट से पीएम मोदी को इस मामले पर फैसला लेने में कोई मदद ही मिल जाए